Hello everyone, Radhe Radhe, good evening. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। और यहाँ पे राघव अपनी कर रहे हैं पढ़ाई,
हाय।
अपना कल इसका पेपर है लास्ट कंप्यूटर का, तो उसकी और ड्राइंग का, हाँ इसका जो पसंदीदा सब्जेक्ट ड्राइंग।
और ड्राइंग का।
तो राघव को मैंने इधर किया है कि इधर बैठ जा, कि मेरी होता है कमर में दर्द, तो मैं ना ऐसे सहारा लेके बैठूँ बैठूँगी। मैंने कहा तू इधर आ जा। तो इसका कल जो है कंप्यूटर का एग्ज़ाम है और लास्ट, और ड्राइंग का इसका पसंदीदा।
आपसे क्वेश्चन पूछना था कि कंप्यूटर किसने बनाया था, कमेंट में जवाब दीजिए, ओके?
कंप्यूटर किसने बताया बनाया था। तो बस ये तैयारी में लगे हुए हैं। और आज मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं है तो आज मैंने कोई व्लॉग बनाया ही नहीं था। एक तो बारिश लगी हुई है, बार बार कभी आती है कभी जा, मतलब थोड़ी देर पड़ जाएगी, गीला कर जाएगी पूरा घर, फिर चली जाएगी, फिर आ जाएगी, फिर कर जाएगी। और तबीयत भी ठीक नहीं है मेरी बिल्कुल भी, कमर में हो रहा है दर्द, और इस वजह से ना कोई ब्लॉग नहीं बनाया मैंने। और दूसरा फिर कभी कभी क्या लगता है ना, व्यूज़ भी थोड़े से ऐसे ही आते हैं तो फिर मन भी नहीं करता बनाने का। फिर ये लगता है इतनी मेहनत करो और व्यूज़ वही आते हैं, तो कोई ख़ास किसी पे क्या फ़र्क पड़ने वाला है कि दो दिन नहीं बनाएंगे तो। तो मैंने सोचा चलो छोड़ो, अभी एक दो दिन रेस्ट करते हैं। तो मैंने इसीलिए कल कोई ब्लॉग नहीं डाला था, परसों डाला था। और अभी आज सोचा चलो कुछ ज़्यादा नहीं तो कुछ बातें आपसे कर लेते हैं। जैसे कुछ क्वेश्चन के जब जवाब मुझे देने थे तो वो वीडियो में अक्सर मैं भूल ही जाती हूँ। जैसे व्लॉग बनाती हूँ ना तो अक्सर मैं भूल जाती हूँ उनके जवाब देना। और तो मेरे दिमाग में एक बोझ सा रहता है कि मुझसे किसी ने पूछा, मैंने उनको नहीं बताया, तो एक बोझ सा रहता है, तो मेरे दिमाग में वो चीज़ चलती रहती है। तो मैंने सोचा चलो आज व्लॉग नहीं बनाते तो आज कुछ आपके सवालों के मैं जवाब दे देती हूँ जो मुझे कई बार आए हैं और आते भी रहते हैं, अभी कुछ आए भी हैं तो उनके मैं जवाब आपको दे देती हूँ, ये सोचा मैंने आज। तो चलिए सबसे पहला तो देखिए, मुझे भी कल ही आया था राधिका जी का सिंधारा, क्या आपके यहाँ सिंधारा चलता है क्या? और दूसरा उनका एक कमेंट था, एक सवाल था कि आपके बालों का क्या हाल है, ये भी बताइएगा। तो बालों का हाल क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगी, सिंधारा हमारे यहाँ आता है या नहीं आता ये भी मैं बताऊंगी, क्योंकि उनका ये था कि रिप्लाई ज़रूर करना, ठीक है ना। तो ये चीज़ वीडियो में नहीं हो पाती हैं, या सॉरी कमेंट में रिप्लाई में नहीं बोल पाते हैं, तो इसीलिए मैंने सोचा चलो आज हम ना आपके कमेंटों के जवाब ही हम देते हैं कि आपने क्या पूछा, हम क्या आपको बता दें। तो चलिए, तो सबसे पहली बात तो सिंधारा जो है आता है या नहीं, तो सिंधारा हमारे यहाँ आता है।
हमारे यहाँ कहते हैं कि चाहे बेटी बूढ़ी हो जाए पर ये जो दांत होती है ना, जो संक्रांति, ये सिंधारा वगैरह ये चलता है हमारे यहाँ, हमेशा चलता है। तो फ़र्क इतना है कि हाँ, पहले अभी तक मेरे पिछले साल तक भी भैया लेके आया था, हमेशा लेके आया करते थे, लेकिन अब की बार ये था कि, या फिर ऐसे कभी-कभी होता है कि जैसे मेरा चक्कर लग गया तो फिर मम्मी, सावन का महीना होना चाहिए, आप ये नहीं कि आज या मतलब नहीं उसी दिन होना चाहिए, रक्षाबंधन वाले दिन या सिर्फ वो वाले दिन, क्या बोलते हैं उसको, हरियाली तीज वाले दिन, ऐसा नहीं है। सावन का महीना लग जाए आप कभी भी भेज दो, कभी भी दे दो। तो जैसे चक्कर लग जाता है मेरा या मैं चली गई या वहाँ से कोई आ गया तो फिर तभी वो चीज़ वो ले आते हैं। या फिर नहीं किसी का आना जाना हो पाता है तो रक्षाबंधन पे हम जाते हैं या वही कोई आते हैं तो फिर तब लेके आते हैं। तो उसमें हमारे यहाँ सेवैयाँ, चावल और घेवर, मीठा और कपड़े वगैरह, कपड़े वगैरह देखिए ज़्यादातर मेरे लिए और मम्मी पापा के लिए, इनके लिए तो आते ही आते हैं। और मम्मी पापा के लिए ज़रूर, मम्मी पापा के लिए तो मेरे लिए, मेरे यहाँ से हर बार जब भी श्रृंगार, जब भी कोई भी त्यौहार आता है तो श्रृंगार का सामान मम्मी के लिए, पापा के लिए, मम्मी के लिए कपड़े आते ही आते हैं। तो ये सारी चीज़ें आती हैं। तो अब की बार मैंने मना कर दिया, मैंने कहा नहीं, स्पेशल थोड़ा सा अलग। अब देखो बहुत साल हो गए शादी को, तो यहाँ से मम्मी भी मना कर देती हैं कि इस अलग से परेशान मत किया करो किसी को, जैसे चक्कर लगे किसी का आना जाना हो तो फिर आप कर दो। तो इसीलिए तो अभी जैसे मैं रक्षाबंधन पर जाऊंगी या वही कोई आएगा तो तब वहाँ से आएगा, ठीक है। और दूसरी बात बालों की, तो हाँ बालों में मेरे में आराम है। एक तो मैं ये आंवला एलोवेरा जूस ले रही हूँ, उससे मुझे आराम है। दूसरा मेरी सब्सक्राइबर ने मुझे बताया था, आ, कुछ बताया, कुछ रेमेडी बताई थी बालों के लिए, जिससे मुझे बहुत आराम है। तो thank you Gauri, Gaurangi Sharma ji हैं वो, तो उनका मुझे शायद आपने देखा भी हो, कमेंट भी आया था कि दीदी मुझे आपको कुछ बताना है, तो इंस्टा पे उन्होंने मुझे बताया था, तो वो मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूँगी, लेकिन पहले मुझे अच्छे से फ़ायदा मिले तब मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और मुझे फ़ायदा मिल रहा है, ठीक है ना, और अच्छे से मिलेगा तो मैं आपके साथ आगे वो चीज़ ज़रूर शेयर करूँगी। बहुत अच्छी उन्होंने रेमेडी मुझे बताई है, बहुत अच्छी चीज़ बताई है, जिससे मेरे बालों में मुझे काफ़ी फ़र्क लग रहा है, ठीक है। और दूसरा कमेंट शोभा जी का आया था कि आप मेहंदी में क्या डालते हो। तो मेहंदी में मैं विशेष कभी कभार तो क्या करती हूँ कि आंवला और ये डाल लेती हूँ, आंवला सिकाकाई का पाउडर और मेहंदी, बस इतना ही डालती हूँ। या कभी-कभी चाय की पत्ती में भी डाल देती हूँ, या कभी मतलब फिक्स नहीं है, या कभी-कभी कभी मन करता है तो सिर्फ मेहंदी घोल के लगा लेती हूँ, ऐसा ही करती हूँ। नहीं तो ज़्यादातर मैं आंवला और इसका पाउडर, सिकाकाई का पाउडर ज़रूर डालती हूँ, जिससे क्या रहता है कि बालों में ये चीज़ भी पहुँच जाती है और मेहंदी भी लग जाती है, तो ये मैं डालती हूँ, ठीक है।
और एक मुझे कमेंट आया था बहुत ज़्यादा, कई लोगों का आया था, जब मैंने अपने भाई से आप लोगों को मिलवाया था, छोटे भाई से, छोटी माँ से, तब मिलवाया था ना, तब मुझे बहुत कमेंट आए थे कि आपने जब मेरे भाई को देखा था तो सब लोगों ने मुझे कमेंट किए थे, ज़्यादातर लोगों ने कमेंट किए थे कि, और जैसी बात है जब आप देखोगे तो आप पूछोगे ही ना कि आपके भाई को क्या हुआ था, क्यों इसकी ऐसी हालत हो गई, क्या हो गया, क्यों वो ऐसे चलता है, या ज़रूर बताइएगा कैसे उसकी ये हालत हुई, कितना स्मार्ट है, कितना देखने में अच्छा, सच में बहुत स्मार्ट है, बहुत सुंदर लगता है मेरा भाई, इसमें तो कुछ भी नहीं लगता है, इतना अच्छा लगता है। और बहुत ज़्यादा शार्प माइंड, बहुत दिमाग का तेज और इतना उछल कूद करने वाला था ना। एक ऐसा वो कहते हैं ना, एक टाइम ऐसा आता है ना, एक घड़ी ऐसी आई, एक टाइम ऐसा है जिसने सब कुछ तहस नहस कर दिया, सब कुछ बर्बाद कर दिया और उसको इस स्थिति में ले आया। एक हादसा ऐसा कि सब कुछ पलट दिया उसने। तो वो मुझे जवाब आप लोगों को देना था, क्योंकि वो मैं सोच रही थी कि बताऊं, कब बताऊं, कैसे बताऊं, फिर आज मैंने सोचा आज आपको ये चीज़ बता ही देती हूँ। तो देखिए, मेरा जो भाई था ना, काफ़ी बहुत ज़्यादा अच्छा था, बहुत मतलब मतलब एक शरारती बच्चे और एक शार्प माइंड बच्चे होते ना, उनमें से था। काफ़ी हंसमुख, काफ़ी भाग दौड़ करने वाला, उछल कूद, एक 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 जगह तो बैठता ही नहीं था, इतना ज़्यादा था। और जब वो नाइन्थ में पढ़ता था ना, जब चाचा जी की पोस्टिंग मेरी की थी, आसाम तेजपुर थी, तब उसके बाद उसको पढ़ने के लिए भेजा था कोचिंग के लिए। तो शायद पूना भेजा था, मुझे शायद अच्छे से याद नहीं, पूना ही था। तो वहाँ उसको भेजा था। तो उसका उस दिन लास्ट डेट था, लास्ट दिन था जिस दिन उसे आना था, घर आना था, कोचिंग का लास्ट दिन था। उसी दिन ऐसा हादसा होता है कि सब कुछ बर्बाद कर देता है। बरसात हो रही थी, उतर के आ रहा था वो, कोचिंग उसके ऊपर थी, ऊपर हो ऊपर वाली मंजिल पे थे, तो उतर के आ रहा था, तो सीढ़ी पे से उसका पैर जो है वो स्लिप हुआ और इस तरीके से गिरा कि उसकी जो सीढ़ी की जो किनारी होती है ना, उसकी रीढ़ की हड्डी में जाके लगी और रीढ़ की हड्डी उसकी टूट गई। चाचा जी वगैरह तो थे ही नहीं वहाँ, लोगों ने उसको एडमिट करा दिया वहीं हॉस्पिटल में। फिर ये लोग पहुँचे और उसके बाद फिर सारी प्रक्रिया, ऑपरेशन वगैरह रीढ़ की हड्डी का, बहुत इतना झेला है भगवान, सालों के हिसाब से वो हॉस्पिटल में रहा है, सालों के हिसाब से। मतलब अब मैं ज़्यादा तो नहीं कुछ कहूँगी, सब कुछ हमारा वो ऐसी दिन आया कि उस दिन से ना हमारा सब कुछ बदल ही गया, बिल्कुल बदल गया, सब कुछ बदल गया। तो ऑपरेशन हुआ, ऑपरेशन के बाद उसके ऐसा कुछ हुआ कि उसका जो नीचे का हिस्सा है ना, कमर से नीचे का हिस्सा, उसका मूवमेंट नहीं करता है बिल्कुल भी, उसको पता ही नहीं है कि उसको ना कोई मार दो तो उसको पता नहीं चलता है, ना उसको महसूस ही नहीं होता है कुछ भी। उसके हाथ काम नहीं करते हैं, हाथ तो भी अब थोड़े बहुत उसके हल्के काम करने लगे हैं, जैसे कि एक्सरसाइज वगैरह से। इस बात को हो गए क्या बताऊँ आपको, लगभग पंद्रह साल हो गए इस बात को, उसके इस एक्सीडेंट को पंद्रह साल हो गए, पंद्रह सालों से वो इसी स्थिति में है। और चाचा जी, मौसी, तरुण यानी इससे बड़ा जो है, सभी, हम सब पूरा परिवार सब उसके साथ खड़ा है और उसको कभी भी ये महसूस नहीं होने देते कि वो अकेला है या परेशान है। सबका प्यार उसके साथ बहुत है, बट यही है कि भगवान कब वो दिन आएगा, कब वो चमत्कार करेगा कि उसको बस खड़ा कर दे, क्योंकि जो बच्चा इतना हंसता खेलता उछलता कूदता हो ना, वो अगर इस स्थिति में आ जाए तो बहुत बहुत दिल को चोट लगती है, बहुत ज़्यादा। मतलब उसको देखते ही ना जब तो मतलब अब मैं कह नहीं सकती, आप खुद समझ सकते हो कि जिस माँ बाप का बच्चा इस स्थिति में हो, वो माँ बाप किस तरीके से रह रहे होंगे। तो वही है कि सब कुछ करना पड़ता है और इसी उम्मीद में वो भी बहुत अच्छा है, उसको भी ना एक कॉन्फिडेंस है, उसको भी एक ललक है कि वो ठीक होगा, ठीक होगा। तो यही हम उस दिन का इंतज़ार कर रहे हैं, भगवान वो कब चमत्कार करेगा, कब क्या होगा। कुछ अपनी ऐसी कोई कसर नहीं छोड़ रहे, कोई भी जहाँ जो बोलता है वो करते हैं, जो भी दवाई, एक्सरसाइज सब कुछ उसका चल रहा है पंद्रह साल से लगातार, और पंद्रह से ज़्यादा ही हो गए उसको। तो अपनी ऐसी कोई कसर नहीं छोड़ा। दिन का उसका इंतज़ार है, जिस दिन उसको कोई चमत्कार होगा वो खट के उठ के खड़ा हो जाएगा, उस दिन का बहुत इंतज़ार है सच में। तो ये कारण था कि और उसका इतने अच्छे डॉक्टर ने ऑपरेशन किया था, जो शायद डॉक्टर त्रेहन थे, शायद मुझे अच्छे से पता नहीं, जो हड्डी स्पेशलिस्ट हैं, रीढ़ की हड्डी के स्पेशलिस्ट हैं, उन्होंने ऑपरेशन किया था। काफ़ी अच्छा उसका तो चाचा जी का तो जो एयरफोर्स में तो आरआर जो हॉस्पिटल है वहाँ भी उसका काफ़ी ट्रीटमेंट, मतलब सालों के हिसाब से हॉस्पिटल में रहा है वो, सालों के हिसाब से लगातार। बट अब यही है बस कि अब तो कोई लगता है कि चमत्कार होगा कभी, कभी कुछ तो होगा, अंदर से एक आवाज़ आती है कि वो ज़रूर खड़ा होगा उठ के। आप सब भी प्रार्थना करना, आप सब भी भगवान से प्रे करना कि वो जल्दी से खड़ा हो जाए ना, तो हमें बहुत संतुष्टि मिलेगी। अब उसको हमसे देखा नहीं जाता सच्ची में, बहुत दुख होता है बहुत ज़्यादा, पर कर भी क्या सकते हैं। तो बस एक I hope मिल गया होगा आपको जवाब। तो क्योंकि मुझे एक चीज़ लग रही थी कि आपने पूछा था, मैंने बताया नहीं, पर मैं सोच रही थी कब बताऊं कब बताऊं, अब मैं साथ बता ही देती हूँ। पसीना देख रही हूँ कितनी गर्मी लग रही है। अच्छा एक चीज़ और मतलब होती है, शायद मेरे हिसाब से नज़र होती है कुछ, है ना।
इतना प्यारा परिवार था मेरे चाचा जी का, बहुत ही खुशहाल परिवार, बहुत खुशहाल। चाचा जी नौ जॉब में थे, अच्छी एयरफोर्स की अच्छी जॉब में थे, अच्छी पोस्ट पे थे, अभी भी हैं, अच्छी पोस्ट पे हैं, अभी भी वारंट अफसर की पोस्ट में हैं चाचा जी। और दो बच्चे बहुत ही सुंदर सुंदर, मेरे दोनों भाई हमारे परिवार में सबसे खूबसूरत है, सबसे बहुत सुंदर लगते हैं दोनों ही। और एक साल का ही दोनों में अंतर है, बिल्कुल जुड़वा जैसे लगते थे। बड़ी प्यारी सी फैमिली थी। जब टाइम आया था कि अब ये कुछ पढ़ेंगे लिखेंगे बनेंगे तो बड़ी अच्छा वो हो जाएगा, लेकिन वो कहते हैं ना कि किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। जो ये हादसा हुआ, कुछ नज़र भी कह लो, सभी लोग कहते थे कि भाई आपकी फैमिली बहुत खुशहाल है, बड़े प्यारे प्यारे बच्चे हैं आपके, आपके बच्चे बहुत खूबसूरत हैं। इसको देख के तो खास कर सभी लोग बोलते थे कि आपका बेटा बड़ा क्यों सुंदर लगता है, आपका बेटा बड़ा प्यारा है, बड़ा बेटा बड़ा, वो चीज़ है ना, तो लगता है कभी कभी कि कहीं नज़र तो नहीं लगी, वो वाली चीज़ एक लगती है अंदर से। तो चलिए अभी जो है वो मैंने बात आपको बता दी जो भी है। और वो बहुत फ़िक्र करता है, सबकी बहुत फ़िक्र करता है, बहुत ज़्यादा। किसका बर्थडे कब है, किसकी एनिवर्सरी कब है, सबका ध्यान रखता है विशेष करके। और सबको विश पहले से फ़ोन फ़ोन करेगा, बातें करेगा, बहुत ही कुछ अलग ही, जो कहते हैं ना, अलग ही उसका वो है। पर चलिए उम्मीद है, एक अंदर से आस है कि वो ज़रूर खड़ा होगा, ज़रूर अपने पैरों पर खड़ा होगा, क्योंकि उसके साथ सभी की बहुत सारी दुआएं हैं, बहुत सारी। तो चलिए अभी इस वीडियो को मैं एंड करती हूँ। और आपके और जो भी क्वेश्चन हो, अब मुझे इतना याद आ रहा है और तो कुछ मुझे याद आ नहीं रहा। और कोई क्वेश्चन आपका था क्या? तो दिव्या वाला मैंने बता ही दिया, अपनी बेटी वाला आपको वीडियो नहीं दिखाओ तो देख लेना, आ, वो हो ही गया। और, और हाँ, जो भी आपके क्वेश्चन हो तो मुझे आप पूछ सकते हो आराम से। मुझे नहीं लगता कि आपके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। और अब इस वीडियो को ना मैं एंड कर देती हूँ यहीं पे, और मिलती हूँ आपसे नए से व्लॉग के साथ। अभी मुझे पता नहीं, मेरा मन पता नहीं क्यों कर नहीं रहा वीडियो बनाने का, कुछ तो ये वजह भी है कि एक तो इतनी मेहनत करते हैं ना, और व्यूज़ वो चीज़ नहीं आ पा रहे, फिर भी उतने व्यूज़ नहीं आ रहे जैसे कि मेहनत हो रही है मेरी, तो फिर मेरा मन नहीं करता, फिर लगता है चलो अब छोड़ो इसी को देखने दो एक दो दिन तक, मन नहीं करता है कि मैं डालूँ वीडियो फिर ज़्यादा, है ना। तो चलिए तो फिर वीडियो को एंड कर देती हूँ, ठीक है। मिलूँगी आपसे कल, अब कल या परसों जब भी मेरा मन होगा मैं देखती हूँ, और अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, Radhe Radhe, thanks for watching.